HELLO STUDENTS, next हम डिस्कस करेंगे Miscellaneous Example 15। क्या कह रहा है, if each of the observation this x one से लेकर एक्स एन तक is increase by a, where a is negative और positive number, show that the variance remains unchange रहेगा। तो सबसे पहले आपके पास जो गिवन ऑब्जर्वेशन है उसे लिख देते हैं। गिवन जो ऑब्जर्वेशन दी है हमें वो क्या दी है, x one, x two, x three ऐसे करके एक्स एन, ठीक है। सबसे पहले तो मैं इसका मीन निकाल लेता हूँ ना। सबसे पहले इसका मीन क्या निकलेगा मेरे पास, ये जो वैल्यूज दे रखी है नंबर ऑफ एन टर्म्स है, ठीक है, और समीशन एक्स आई ऐसी मीन निकलेगा, आई की वैल्यू वन से लेके एन तक, है ना, ये मेरे पास मीन होगा। अब मुझे क्या निकालना है, इसका वेरिएंस, वेरिएंस रिमेन्स अनचेंज करना, तो पहले फर्स्ट वाले का वेरिएंस निकालो। तो फर्स्ट वाले का वेरिएंस सिग्मा वन का होल स्क्वायर, इसको सिग्मा वन मान लेते हैं, और जब ऐड करेंगे ए को तो उसका सिग्मा टू ले लेंगे। क्या होता है formula, one by N summation I की वैल्यू वन से लेके एन तक और एक्स माइनस एक्स का मीन और ये होल स्क्वायर। ये आपकी फर्स्ट इक्वेशन एक तरीके से, ठीक है। ये आपको वापस से यही चीज बना के लानी है। अभी बोल रहा है if each observation is increase by a, if each observation is increased by a, then अगर वो ए से इंक्रीज होगी तो क्या बन जाएगा ऑब्जर्वेशन, देखो एक्स वन प्लस ए हो जाएगा ये, एक्स टू प्लस ए हो जाएगा ये, और ये एक्स एन प्लस ए में चेंज हो जाएगा ये ना। सबसे पहले तो आपका जो मीन निकलेगा वो क्या हो जाएगा, है ना। अब जो नया ऑब्जर्वेशन है यानी कि जो आपके पास वाई आई है वो एक्स आई के साथ प्लस ए हो गया है, मतलब जो नई वैल्यू बनी है वो क्या हो गया है, इसके यहाँ पर ये ऐड हो गया है एक तरीके से। बताओ समझ में आया क्या यहाँ पर क्या कहना चाह रहा हूँ मैं आपसे, आ, इसका यहाँ पर मीन लग गया है इस पूरी वैल्यूज का, है ना। तो मुझे सबसे पहले क्या निकालना है, मुझे इसका पहले मीन निकालना है। क्या निकालना है, इसका मीन निकालना है। तो मीन कैसे निकलेगा, इस पे बार लगेगा और समीशन आई की वैल्यू वन से लेके कहाँ तक चलेगी, एन तक चलेगी, और एक्स आई प्लस ए जो वैल्यूज हैं, जितनी भी वैल्यूज आ रही हैं आपके पास, ये यहाँ तक चलती जाएँगी, ठीक है भाई। अब आगे सुनना, अब मुझे पता है समीशन दोनों के लिए सेपरेट हो सकता है, हो सकता है नहीं हो सकता। तो समीशन आई के लेके वन से लेके एन और X I plus summation I की वैल्यू वन से लेके, इसके बाहर मैंने क्या छोड़ दिया, मैंने इसके बाहर वन बाय एन छोड़ दिया है ना। वन बाय एन इसके साथ भी मल्टीप्लाई होगा और इसके साथ भी मल्टीप्लाई होगा। बताओ समझ में आया क्या? अब मेरी बात ध्यान से सुनना, मैं ये कह रहा हूं आपसे कि हमें यहाँ पर ये जो xi की वैल्यूज दिख रही है, ये जो xi की वैल्यू दिख रही है, ये एक्चुअल में किससे सिमिलर है, देखो इससे ही तो सिमिलर है ये, इसकी जगह मैं x का मीन लिख सकता हूँ डायरेक्टली, ठीक है। इधर देखो ये वैल्यू देखो आप, ये वन बाय एन तो अपनी जगह पे ठीक है, लेकिन ये a है, फिर फिर से a है, फिर से a है, फिर से a plus a plus a plus a plus a करना है आपको, कहाँ तक करना है, एन टर्म्स तक करना है। तो मैं डायरेक्टली एन मल्टीप्लाई ए कर सकता हूँ, इसकी जगह क्या कर सकता हूँ, एन मल्टीप्लाई ए कर सकता हूँ। एन से एन कैंसिल आउट हो गया और ये आपके पास वैल्यू बन गया है किसका, y का, ठीक है। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, मेरे पास y की वैल्यू कितनी आ गई है, y का जो मीन है, जो नया ऑब्जर्वेशन है उसका मेरे पास जो मीन है वो ये आ गया है, ठीक है। अब मुझे निकालना क्या था इसका वेरिएंस। वेरिएंस क्या होता है, सिग्मा टू इसका होल स्क्वायर हम निकालेंगे और फॉर्मूला समेशन आई की वैल्यू वन से लेके कहाँ तक रहेगा हमारे पास, एन टर्म्स तक रहेगा। और ये मेरे पास जो वैल्यू बनेगा वो y i minus y dash, ठीक है, और इसका होल स्क्वायर ऐसे ही होगा बिल्कुल भाई। अब वाई आई की जो वैल्यू थी मेरे पास क्या बनाई थी मैंने, देखो वाई आई की value x i minus x i plus a बनाई थी, है ना, इसकी वैल्यू क्या बनाई थी मैंने, एक्स आई प्लस ए बना ली थी, है ना। और जो मेरे पास भाई ये नया ऑब्जर्वेशन था तो पुराने वाले के साथ ऐड ही तो हो रही थी नई नई चीजें, और ये वाई डैश अभी अभी निकाला मैंने, इसको आप इक्वेशन टू मान सकते हो, फिर इस पे स्क्वायर लग रहा है ना, X I plus A minus A से ए कैंसिल आउट हो गया। फाइनली देखो आपके पास क्या बचा, इसके बाद एन भी आएगा ना, वन बाय एन, और ये वैल्यू जो है आपके पास किससे मैच खा रही है, सिग्मा वन के होल स्क्वायर से। यही तो कह रहा था आपसे, वेयर ए इज नेगेटिव और positive it is increase from the आपके पास जो मूल आपका जो ऑब्जर्वेशन है, जो स्टार्टिंग वाला ऑब्जर्वेशन है, अगर मैं ऐसा करता हूं तो आपका वेरिएंस जो होता है रिमेन अनचेंज रहता है। क्लियर है? It is shown that variance remain unchanged. Clear है यहाँ पे? तो ये होता है कंप्लीट आपका Miscellaneous Example number 15।